यशो मती मैया के नंदिलाला बताओ ना प्रभू, कब दोगे मेरी प्रश्णों का उत्तर? ये गरही, ये गरही में सखा आने वाले हैं, तब तक आप खेलोगे मेरे साथ? ये कौन सा खेल खेल रहे हो नारायाण? इत्ता तो बता दो, कि मेरे यहां आने का उत्तेश क्या है? बस कुछ समय की प्रदिक्षा और सेज है, उड़ना तुमने सिक रही सब कुछ पता चल जाएगा मैं यहने सिग्रा आने को कैती, नावगे उत्तो डण मिलेगो डंड? हाँ मुझे तो आज ही मिलो है, एक से बीच तक बाड़ी सुनाने चे, ना सुना पायो मैं तो मुझे भी मिला था, भी सुठक बैठक कराई थी मैया ने मेरी सोचो, दो गुना दंड मिलतो है मुझे कपी मैया उल्टी टांग पे खड़ा कर दे थी, तो कपी दादी सीधी टांग पे अच्छा यह ना संदोलन बन जातो है तो क्या सबको अपनी मैया तर डंड मिलतो है आँ दाओ आपको भी हाँ, मिलतो तो है यू, तुम्हे कभी डंड नहीं मिला पाना हाँ, एक बार कान पकड़ा था मैया ने और एक बार डाटा भी था, बर डंड तो कभी ना मिलो वैसे काना धंड का भी एक लाब होतो है नाब? हाँ, सारी माय पहले डंड देती है और फिर तो गुना प्रेम करती है जित्ता कड़ा डं उत्ता दे ज्रादा प्रेम हाँ, नहीं नहीं तो मैं भी आप जाके मैया से बहुत सारा डंड मागूंगो मांगने से नाम इस है डंड वो तो कच्छू गड़बर करें तो मैया अपने आभी ने देती है अरे काना, कहां चले? अपनी मैया से डंड मांगने मैया की ममतार उसके सारे डोब देखने के लिए तो चैनम बलिया है मैंने तो मैया से डंड पाने और उस डंड के बार तो घुना उसने पाने से वंचित क्यो राऊं? मुझे भी डंड चाहिए श्री हरी श्री नारायान क्या हो आप्रभू? रुक क्यों गय? मुझे लगा कोई मुझे पुकार रो है श्री हरी क्यों भीया मुझे फोल रहलाए क्यों पर हो क्यों ये पर मैंगा कोई जाने आज तु बहुत विलम्होगा है सिग्रेए तैयार होके सारे कारे भी निट्डाने जे गजरा मजसे यह जानकी कर रहा है गया होगो कानह से विजवा देती हूँ अरे जे तुम मैं लेकर आए हूँ तुम्हारे लिए तुम्हारे केसों में सच कर ना जे और बिसंदर हुजाएगो जे आप लेकर आया हूँ अची है कित्ती भाग्यवान हूँ मैं आज कित्ते माह के बाद माह ही ना कित्ते वर्सों बाद मेरे पति देव को जे स्मृति आई है के मुझे गजरे कित्ते प्रिये हैं कित्ते प्रेम से लाय हूँ पिर भी ताना मार रहे हैं ताना ही में तो छुको है क्या? क्या? अब आप मुझे तयार होने दो, पक्का पैनूँगे जाओ जाओ मांगने से नाम मिलतो है डंड वो जो कच्छु गडवर करें तो माया अपन्या भी दे देती है लल्ला थोड़ दे तेरे बाबा बहुत प्रेम सिलाए मेले दे तान्हा चुमा करना मया मेले आपना घजरा गिरा दिया ये तो घंदा हो गयो अब आप मुझे दण्डोगी इकती छोटी सी बात के लिए मैं अपने लल्ला को दण्ड क्यों दोंगी भला इसे धो के पहन लूँगे हम इसे छुईयो मती बहुत बिसे इसे जे लोग कर लो बात मया ने तो टंड दिया ही नहीं कुछ बड़ा करना होगो इसी कौन सी शरारात करूँ कि वह यहां से टंड मिल जाए पुदोजी इत्ती सारी माकन के मटकिया बाहर रखरो दूला और बंसी सगड में रख़वा देंगे निकट के गाउं में सूखे का प्रकोग बढ़गो है तन एक साहता हो जाएगी ध्यान से जी अभी अभी पूरा घर स्वच क्यों है मैंने बाबा ठेरो मैं दे आपकी साहता घरतू हूँ अरे कान्हार रहन दे कॉप हॉँ हॉँ भॉँ मैया आपी आपी तो सच हुआ था मैंने फिर से दंदा कर दियो अब तो पक्का टंड हो गया कोई बात ना है लला तेरी भावना तो अच्छी थी ना वो ही माहत्म पूर्ण है सच तो फिर हो जाएगो जा पूछने के लिए बस्ट्र ले आ मैया ये वाला ना इत्ता सुन्दर मलमल का बस्ट्र है उसे द्यार्थ क्यों करे छोटा सा बस्ट्र है ये सोदा क्या पतो कभी अफसर पड़े पर कारे आही गया तो मैया भी ना ये ते जो जाती है वस्तों से भी ये सब उन्हे जब छोड़ना हो तो कैसे समाली की श्वेम को लगतो है फिर से तिर बस्वर मैं बोल दियो मैंने ये ठीक है भाईया? ये बार ले आ लाँ एसा क्यों कहा इन्होंने? या ये कोई संकेत है? क्या काना कोई संकेत देरो है? नो मासी काना मिट्टी क्यों खोद रहे तू मिट्टी काना कच्छुना है छोड़ उसे क्या वसक है बाबा अच्छा ठीक काना उसे ही कह रहे है कच्छु तो है है कर दो कर दो कर दो कर दो पुरी नंदभावन लिख्यों इसे लो जे इंगा कहा से आई बाबा जा हम होएंगे वह तो नंदभावन होगो चाल गोकुल में हो या कई और कई और सुपसुप बोल लल्ला जे गोकुली तो हमारों घर है हम कई और क्यों जाने लगे बला भावन बनते समें रहे गए होगी जी जी भावन तो दसकों पहले बना है तब से ही यहां केसे पड़ी हो सकती नंदराज नंदराज उबनन जी गा संदेशा आयो है उन्होंने आपको छोड़े तला पे बुलायो अभी अधिशीक्रिव मया सदन प्राप्त करनो सरलना है वैसे इतना सरम तो माखन चुडाने में भी ना लगतो मैं तो ठको मिट्टी खोद खोद के ठकान हो गई लला और फूख भी लग गई ले माखन खा ले ना मुझे दूदी पिनो है अभी खा ले लला थोड़ी देर में दूद आणके दे दूँगी ले मुझे दूदी चाहिए माईया अच्छा देतीम कोड़े ठाहर जा माईया अभी दोना तीवर भूग लगी है अच्छा रोक अभी लारें हाट हैसो द्रश्य तो पहले कभी ना देखो गोकुल के आसपा जित्ते भी गाउं है सभी की तलाब ऐसे ही सुग गए नंदराज मुए का जल भी बहुत गराईम उतर गयो है और इस बार तो ठीक से वर्सा भी ना हुई का विचारे नंद हमें गाउं वालों को इस संकट के बारे में सुचित कर देनों चाहिए ठाकि वो इसके लिए तैयार हो सके नहीं भाईया अभी गोकुल के पास अपनी गईयाओं को चराने के लिए परियापत मात्रा में चारा उखना जलाशेयों और फूओं में जल्भी है एसे में इतनी सिग्र उन्हें बताने से सब लोग घबरा जाएंगे हाँ तो उन्हें ना बताना ही सही होगो सही तो जे होगा भीया के हम इस संकट का समाधान निकाल ले इससे पहले कि बहुत देर हो जाए ले ना अधिक गरम है ना अधिक ठंडा पी ले क्या हुआ लल्ला अभी दो दूद पीना था अप्पी क्यों ना राँ पीनो है तो आपके हाथ से आज पी ले लल्ला देख मईया को कित्ता काम पड़ो है तो मेरा अच्छा लल्ला है ना आज पी ले कल मईया अपने हाथ से पिलाएगी आप पिलाओगी तब भी पेट भरेगो ना तो मैं फूकाई रह जाऊंगो अच्छा तूर है तू कुछ ना कुछ करके अपने बात मनमाही लेतो है आजा सिगर पीले नट खट करेंगा हे लारायन दूद आटने के बाद हांडी चूले पीछ खोड़ दिये उतर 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 लल्ला मैया को कोई मेरी चिंता ही ना है केवल गजराय मक्हवन वस्त्र माखन और दूद मात्वपून है इनके लिए और चात हो को प्राइब करेंगा क्रौन क्रौन कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो SHE कोई भगवान को छोड़कर संसारिक वस्तों की और भागेगो तो भगवान तो रुष्ट होंगे ही पर ये काना रुष्ट होकर करने क्या वाले हैं मैया को आज करने में चिन्ता ही नदाती आओ वाला मराच तुमें मेरे सची मेतर हो इसलिए केवल तुम आयो मेरा कश्ट आदा करने पतो है मैया का मन भर गयो है मुझसे तबी तो मैं मेरी चाय मेरी भू इन सब के इस्थान पर अन्वस्तूरे मात्वपन हो गई हैं उनके लिए इसलिए पूरा बिदू ना बिलाया पीछ में उतकी चली गई जिसका दूद तो इधर ही ने गव अभी तक देखो पूछने भी ना आई अरे मेरे पाक तो इंता ही था तो जाओ तो अच्छा है सका और वैसे यही तो था फूगो की साइदा करने के लिए उना बासेम सेखिसने करो बौन बासेमशने करो ऍ्रुम झाल झालबें प्रुम प्रुम आवा गता है तानहा मती मानो पर जब यह अपने ही घर में चोरी करेगो ना तो मानना पड़ेगो जशोदाजी कर दो कि अब्सक्राइब कर दो विए अब्सक्राइब राग्स